circles questions type 2 के questions चल रहे हैं आज का पहला question देखो बचो in the given fig ना भी फिग दूँगा आपको equal quotes a b and c d of a circle with center o cut right-angular at E, right angle at E, okay. If M and N, if M and N are midpoints of A, B and C, D respectively, prove that, but are easier, prove that O M E N is a square. हमें given है, यहाँ पर एक circle और हमारे पास दो equal codes है कुछ ऐसे, equal codes आप समझती हो, सारी properties equal codes की, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास circle का center है, जो यह point पर काट रहे हैं, एक दूसरे को, यह e point है, और यह angle बच्चों हमें 90 degree दिया हुए, अब आप खुद करो, यह AB का मिड़ पॉइंट है M, CD का मिड़ पॉइंट है N, वैसे तो कुछ बचा ही नहीं आप करने को, मेरे इसाब से तो औरली हो रहा है कोशन, जल्दी कर डालो, कोशन को रीड करो, और रिस्पॉंड करो. करो, करो, जल्दी करो, शाबश, वैसे तो करने को, कुछ हाई नहीं आप, देखो न, कोड के, जब मिड़ पॉइंट चाम, जोइन करेंगे सेंटर को, तो वो आटोमेटिकली प्रिपेंडिकुलर भी होगा, कोड के जब मिड़ पॉइंट से हम जोइन करेंगे सेंटर को, तो वो आटोमेटिकली मिड़ पॉइंट भी होगा, समझ रहे हो, यह 90, यह 90, यह 90, बात समझ आ रही हैं, बेटा सबको, यह 90 यह 90, यह 90, यह automatically 90 तो हो गया, अगर किसी quadrilateral के तीन एंगल 90 हो गया, बात समझ गए, अब यह कैसा quadrilateral बन गया, जिसके यह सारे एंगल 90 है, पहले तो यह देखो क्या यह parallelogram बन गया, कि इसके opposite angles equal है, फिर क्या यह parallelogram से rectangle बन गया, तो भी एक parallelogram का angle 90 हो गया, अब यह square कैसे बन करेंगे, rectangle की यूज करके, क्योंकि बाकी दो तो equal हो गये, और क्योंकि यह equal है, इसलिए, पहले यह सब को समझ आ गया, कि यह क्योंकि adjacent sides equal है, और rectangle की adjacent sides different होती है, अरे ठीक है, ठीक है, ठीक है, देखो, यह O, M, E, N, एक rectangle तो पक्का बन गया, यह बात समझ आई कि यह rectangle तो सबको पक्का बन गया, अब यह square क्यों है, देखो न, यह एक ऐसी figure हो गई, जिसमें O, N, O, M के equal है, कोई बता सकते है, O, N, O, M के equal क्यों है, the codes are equal, because codes are equal, very good, because codes are equal है, अब जब codes equal होंगी, तो उनका center से distance equally होगा, न, codes का center से distance equally होगा, और distance का मतलब perpendicular distance ही होता है, एक point का, एक line से, जा एक line का, एक point से, समझ रहे हो, यह बात समझ आई के नहीं, सारी की सारी जो game है न, वो जो हमने पहला एक हफ़ता लगाया था, circles chapter का, वो 27 points के उपर टिकी होई है, जब आपको ये clear हो जाएंगे न, मुझे नहीं लगता कोई question फसेगा, जल्दी जल्दी, कुछ बोलना चाहता है, कुछ बोलना चाहता है, कुछ आगे बढ़े, चलो, अगला कोश्चन देखो, तू equal circles, अब equal circles कौन से होते हैं, equal circles मतलब, तू की radius equal हो, वेरे गुड, जो congruent है, radius equal है, intersects, in P and Q, a straight line through pre, a straight line, a straight line through P, meets the circle, at A and B, पहले खुछ से ड्रॉइंग बनाऊ इसकी, और फिर आपको टू प्रूफ करना हैं, बच्चो, QA is equals to QB, टेक अ लिटल टाइम, और खुछ से ड्रॉइंग बनाने की कोशिश करो, उने की काल टूफ करो, और खुछ जय कोशिए, और खुछ से झाले हैं, झाल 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 वेरे गुट काफी बच्चों का हो गया झाल जिसको नहीं बताओ झाल झाल यह रेडियर्स रेडियर्स सेम हो ना ठीक है अब कहते हैं दो इकोल सर्कल में एक दूसरे को इंटर्सेक्ट कर रहे हैं किसकिस दो पॉइंट्स में पी और क्यों इंटर्सेक्टिंग एक टू पॉइंट्स एक पॉइंट है और एक क्यू पॉइंट है ठीक है अस्त्रेट लाइन त्रूप्री मिच्टब्न एक एक अड बी यहां से एक स्चेट लाइन निकली यह ए और बी पे सर्कल्स को काट रही है मान रही हो इतनी बात समझभा रही है सबको ढूठ न की पूइंट की है के बी दे क्यूब के को लो आम इसको को जॉइन करते हैं कि समझ आ रही है न अच्छा यह हमारी कॉमन कोड़ है कॉमन कोड़ है बात क्लियर अब आप सोच के देखो जो यह कॉमन कोड़ है सेंटर पर जितना भी एंगल बनाए हमें कोई लेना देना नहीं है आगे जाके मान लो एंगल बना रही है थिटा वन इस पहले वाले सर्कल के हिसाफ से सोच्छो एस वन सर्कल के हिसाफ सर्कल को देखो सिरफ एस टू सर्कल को भूल जाओ जो यह कॉमन कोड़ है पी क्यों सेंटर पे जितना भी एंगल बनाए आगे जाके उसका हाफ बनाएगी माल लेते हैं वो एंगल है इस इस क्लिर कि वो एंगल थिटा वन है अब आप इस सर्कल को भूल जाओ S1 को S2 के लिए जो ये common code है S2 सर्कल भी तो S1 सर्कल ही है equal circles हैं दोनों congruent circles हैं दोनों equal radius के circles है ये length equally है common देखो ना ये एक तरह से question हो गया हमने ये पड़ा हुए दो congruent circles की दो equal length की codes center पे same angle बनाती है दिख रहा है सबको SSS से तो ये वाली code भी तो आगे जाके उतना ये angle बनाएगी ना circle की same होने की वज़े से circle का same होने की वज़े से बात समझाया ये छोटी सी बात है is this clear तो बस फिर अभी ध्यान से देखो ये triangle a b q triangle ये वाली angle के opposite sides एक triangle में equal angles के opposite sides equal होती है के नहीं yes sir I so stress triangle बनी ज़ा क्या समझाया सबको क्या किया इसमें game क्या थी किसी को डाउट है पूछो कि ध्यान से देखो ध्यान से सोचने वाली बात है कि यही केस बन गया ना कोड वही है दोनों के लिए circle लिए तो सेंटर पेस तो सेम एंगल बन रहा होगा आप कि क्यास के टाइम पी फॉन करना होता है कोई बात नहीं कोशन और लिखते हैं zwischen दिखते हैं कुछ होता है क्या बता वाइस आ जाए नहीं फिर री जॉइंग कर चलो कोश्चन लिखो कि बाइशेक्टर कि एडी कि आफ एंगल बीएएएएए कि आफ ट्राइंगल एबीसी कि पासीज तुरू सेंटर ओ पासीज तुरू सेंटर ओ आफ दो सर्कम सर्कल आफ ट्राइंगल एबीसी एज शोन मैं एक फिक भी दे रहा हूं आपको पर आपको टू प्रूफ करना है एबी इस इक्वेल्स टू एसी फोड़ा दिमाग लगाना ठीक है ऐसे फिग में कुछ जादा तो है एक सर्कल एक ट्राइंगल एक कुछ ऐसा सा इसका बाइसेक्टर हो गया यह सेंटर भी है सरकल का यहां पर ओ यह पॉइंट टी है चलो बाइक करो कोश्च मैंने मौर देन सॉफिशेंट आपको बताई दिये झाल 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 तो हवा यह मैं यह niशान हो फो यह दौन की तो कि आंड़ ट्राइस्ट्राइस्ट्राइस्ट्रइड्ण सब्सक्रण तो कि किसी का हुआ जब जी बाद में नाखून ठीक कर ले ना अब तो पढ़ लो पढ़ी रही है वेरी गुड ध्यान से देखते हैं की बाइ सेक्टर एडी ऑफ एंगल बी-ए इसी यह अंगल बाइ सक्टर ए तो यह भी थिटब रहरा होगा यह भी थिटर आऊगा मैं चेंटर ओ इसके सरकम सरकल के सेंटर से ही पास कर रहे हैं बात समझ रहें ना तो हमें प्रूफ करना है A B A C के equal होगा और भाई simple वाम होगा देखो ध्याणसे यह radius है यह radius है यह radius है यह radius है मांते हो अब एक triangle में equal sides के opposite angles equal तो यह angle भी θटा इधर से इसके कि यहां पर यह इंगल कितना बनेगा बता सकते हो आप लोग अ यह अगल कितना बनेगा 180 माइनेस कुछ टीटा और यहां पर ही इंगल कितना बनेगा 180-2 theta बात समझ रहे हैं वही समझ आ गया अब आप ध्यान से देखो यह कोड सेंटर पर उतना ही एंगल कि यह बात समझ आ रही है एबी कोड भी सेंटर पर उतना ही एंगल बना रही है बना रही है तो दो कोड अगर सेंटर पर एककोल एंगल बना रही है तो वह एककोल ही लेंथ होंगी बात क्लियर कुछ भी निता कुशन में बात समझ आ रही है ना कुछ ज्यादा नहीं था अच्छा मैं अभी किसी को होस्ट बना के रिजोइन कर रहा हूं कि वॉइस नहीं आ रही है आप लोगों के मुझे बहुत जरूरी है तो माधव सिंगला कोई बना देते हैं कि दोनों कोड सेंटर पर एकोल एंगल बना रही है तो एकोल इन लेंथ तो होंगी होंगी ठीक है आगे बढ़ते हैं टाइप थ्री कोशन्स टाइप थ्री टाइप थ्री कोशन नंबर फर्स्ट तो टाइप फॉर कर ले पता नहीं है फॉर कर ले यार इतने क्यों टेंशन ले रहा है और टाइप फॉर है कि थर्ड आई है फॉर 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 आईगा बस कैल्कुलेट दे मेजर ओफ एंगल झाल झाल अरे बताओ भाई सर आपको बेज दिया ठीक है सबका हो गया ये तर मेरे से गलती होगी दियांसर से दुबारा करने इसमें करने को क्या है अथरो थ्रीजिक्ष्टी की जगह एक एक सोस से ले लियां देखो भी दियांसर पहली इसको हलकासर जोइन करना पड़ेगा बात समझ रहे हैं इसको हलका सा जॉइन करें तो अब यह दिख जाएगा यह रेडियस यह रेडियस यह रेडियस यह रेडियस तो यह 30 एक ट्रैंगल में देखो एओ बिमें इकोल साइडिस को अप्टिट एंगल यह 40 तो यह 40 बस हो गया काम अब यह आर्क एसी आगे जाके अपने सेगमेंट में एंगल बना रही है 40 प्लस 30 जाने की 70 तो यहां पर कितना बना रही होगी सेंटर पे इसका दुगना कितना होता है यह बच्छों बात क्लियर हुई के नहीं हुए यह सुर्ण पक्तिवाद है सबको क्लियर अच्छा से है यह सब वेरी अगला कॉश्ण इसी तरीके से हमने प्रूव भी किया था अगर आपको याद हो याद है किसी को इन गिवन फिक बेटा हर रोज उन 27 पॉइंट्स को लिखके देखो अगर आप सर्कल्स जमेटरी जा मैंत में कुछ भी अच्छा गरना चाहते हूं बाकी तो मर्जी है दक्का तो गर नहीं वाएंगे ना ACB 31 डिगरी FIND BDC A B C D चलो भई करो कोश्षन सिंपल कोश्षन है यार जल्दी कर दो जल्दी करो दो झाल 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 रोड मी किन जातไ solutions जाता रुशा सेल धर के Burger तो पुछा का स्झोदा की अजएंग खिभी व्योक्त जजए मेंस्का कि प्युट्टी प्युटी commented हाईसे लोग में मेंगा डिकि बुटी जिस पहले है। जिस पुराइब गाम्प्रीट के बड़ा के लिए एंपरी है। जिस अब कुर लिखते हैं जूटी नहीं दुटी है। जिस उपला आईड रासी की शाट लिए नहीं दुटी कि ए में तो हमाइब बैक से पार शाट पर दो आपटेश है। वेरी गुड, 80 डिग्री इस दे राइट आंसर, देखो भी, A, B, C, ये पूरा एंगल दिया हुए 69, थोड़ी मार्किंग अच्छे से करनी है, A, C, B, A, C, B, तो ये एंगल दिया हुए 31, हमें B, D, C, निकालने हैं ये वाला, ये कैसे निकालेंगे? उसके लिए पहले ये काल लो, क्योंकि एंगल पूरी पूरी दिख रही है ना, इतना अंगल दिख रहा है है, 80 डिग्री, पूरा हंडर्ड, तो अंगल देन सेम सेग्मेंट ना, लेपे अंगल दिखने आरहे हैं ना, तो इस अंगल मस्ट बी 80 डिग्री, क्या बाद समझाई? इस एव ने लाहे हैं कर्द कर्ण जिखें? अच्छा। येस्टं ए्टस्टerson दूस जन्ताक्वा har 같़ा। लाहे हैं गुझे हैं वहेर फ्र्ड ट्ट्सरक। A, B, C is 100 degree Determine Angle A, D, C and Angle A, B, C और कोशन है बेटा मैं द्रोइंग भी दे रहा हूं आपको साथ में दी हुई है यहाँ पे center O है यहाँ पे A है, यहाँ पे O है, यहाँ पे B है यहाँ पे C लिख लो B को आप यहाँ पे लिख लो कुछ D पॉइंट इस कॉशन से आपके थोड़े concept clear हो जाएंगे कि Angle को कैसे देखते हैं यह दी पॉइंट आत यहँ आ यहाँ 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 अड़ रिख अडिख यहाँ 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 अड़ आगे के लिखे डिटिर्माइन क्या है अंगल एडीसी भाई एंड एंगल एबीसी हां कि फुरर में फिर विदिया हुए अंगल एबीची का अब यार तु दुमाग लगा ले अपना मैजर ओफ आर्क एबीसी इसका मैजर एबीसी आर्क का मैजर तो यह आगे जाके फिफ्टी बनाएगी तो यह साइक्लिक वाडिलिटरलम मैं ही कर देता है यह कितना बनेगा एक सो तीस यह अंसर आएगा वी समझ गये के नहीं पस मैं तो यह देखना चाता था कि आप एंगल्स को देख पारे हो यह सौ डिगरी वही पुछी जा रहे हो जो चीज देख नहीं थी तो बात ही कत्व हो गई यह कितना बनता 260 डिगरी उदर से देखना पड़ता ना उसके लिए वही एंगल्स को देख पारे हो के नहीं देख पारे हो सारी गेम ही एंगल्स की यार करें आगे बड़ें चलो देख लेते हैं एक अच्छा कुश्शन करते हैं दो यह आपको याग भी रखने आने वाली जब आप जिमेटरी पड़ोगे हायर लेवल पे इसमें बहुत काम में आएंगी दोनों पॉइंट्स तू सर्कल्स इंटरसेक्ट्स इन ए एंड बी इन ए एंड बी एंड एसी एंड A-D R एस्पtechn vli एंड शुतिवल हैं दो बी प्रहोई कर्ण दोर्तव्श हैं एंड भी संड एंड दोन।ippe bak D सोचो ध्यान से कॉशन को और इसको रिमार्क्स में भी लिख लेना जो हमने 27 पॉइंट्स लिखी है एक पॉइंट जोडने की तो जुरूत नहीं है बट इसको वहीं पे रिमार्क्स में लिख लेना इसको और एक और कोशन करेंगे उसको इस रिजल्ट को आपको हमेशा ध्या झाल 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 किसी का हुआ और किसी का हुआ देखो ध्यान से टू सर्कल्स इंटरसेक्स इन एंड बी दो सर्कल्स एक दूसरे को ए और भी दो पॉइंट्स पे काल रहें ठीक है अब इन्होंने लिखा हुए एसी एंड एड अर्ड डायमेटर ऑफ सर्कल्स एसी एक डायमेटर बनाते हैं मेरे पास यह एक ही लाइन में होंगी इनकी एक ही लाइन प्रूफ करने यह सारी एक स्टेट लाइन है अगर मैं इस एंगल को बनेटी प्रूफ कर दूं तो बात बन जाएगी यह सुर्ण कि यह सर्ण करने के लिए इसको ऐसे ज्वाइन कर लेते हैं कधा कॉमन कोड comment करिया कर जिख रहा है यह एंगल इन सेमी सर में इन ढांटे दिग्री होगा किOh एंगल इन सेमी सर क्लोगैन है तो आं कि यह गनिंक्र को कदा के इसाफ़ए खुर एंगल कितना दिख रहा है है अगला कोश्चन ध्यान से करना इससे टाइप कर यह थोड़ा सा टू सर्कल्स टू सर्कल्स आर ड्रॉन थे चिके ट करेंगर बस्थ है ट्रिमम्ट सक् dispose of a triangle a b c as a diameter as a diameter okay the circles intersect at a point d prove that d lies on pc prove that d lies on pc so to draw the answer झाल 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 बाई हुआ के नहीं हुआ किसी का बाई हुआ क्या बात है बात तो समझ रहे हुआ इसको एंगल को जॉइन कर लो यह वही बात नहीं हो गई कि बीडी सी एक लाइन में होंगे यहां पर दो यह दोनों का पॉइंट ओफ इंटरसेक्शन यहां पर ओता, तो वह यह एक पॉइंट द्र्ण। ही प्alnızकि वो तो एक स्टेट लाइन थी पहले से तो आप इसको भिन बोल रहे हो इसको भी स्टेट लाइन बोल रहे हो यह तो एंगली सेमि सरकल हो नहीं हम 근데 आप प्रैक्टिकली फील कर पा रहे हो कि यह सोर नो चलो कोई बात नहीं यह पॉइंट मैं अगली क्लास में दुबारा भी कर आप इसको एक बार थोट लो इसको अच्छे से सोच अच्छा अब होंबग के तौर पर सब क्या अगर नहीं मादव ओके मादव सिंगला बस कर दो यह सर क्या है